आज बात करेंगे infested with के बारे में, जिसका हिंदी होता है किसी चीज से भरा होना। यह एक फ्रेजल वर्ब है। देखिए फ्रेजल वर्ब क्या होता है, एक आपका वर्ब और दूसरा आपका प्रेपोजिशन हो जाएगा आपका फ्रेजल वर्ब। अब इन्फेस्ट का मतलब होता है हमला करना, और इसमें आपका क्या ऐड हुआ है, विद, तो ये आपका हो गया फ्रेजल वर्ब, जिसका मीनिंग बिल्कुल अलग हो जाता है। तो infested with का हिंदी क्या आपका हो गया, किसी चीज से भरा होना, और यह एक फ्रेजल वर्ब है। और फ्रेजल वर्ब क्या होता है, एक वर्ब और दूसरा आपका प्रीपोजिशन, फ्रेजल वर्ब। तो अब चलिए समझते हैं सेंटेंसेस को। Infested with किसी चीज से भरा होना। पहला आपका वाक्य है कि यह मकान भूतों से भरा हुआ है। यह मकान भूतों से भरा हुआ है, तो कैसे बनेगा, this house is infested with ghost. यह मकान भूतों से भरा हुआ है। दूसरा आपका सेंटेंस है कि यह घर चूहों से भरा हुआ है। This house is infested with rats. आप infested with का यूज कब करेंगे, ऑक्सिलरी वर्ब्स के बाद। तीसरा आपका है कि वो बंगला सांपों से भरा हुआ है। That house is infested with snakes. चौथा आपका है वाक्य कि मेरा पुराना घर मकड़ियों से भरा हुआ है। मेरा पुराना घर मकड़ियों से भरा हुआ है। My old house is infested with spiders. पांचवा आपका है कि रसोई चींटियों से भरी हुई थी। The kitchen was infested with ants. छः नंबर आपका है रसोई में बहुत तिलचट्टे हैं, यानी कि जो रसोई है वो तिलचट्टों से भरा हुआ है, तो कैसे बनेगा, the kitchen is infested with cockroaches. सातवां का जवाब आप कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। यह मकान मेहमानों से भरा हुआ है। सातवां आपका है कि यह मकान मेहमानों से भरा हुआ है, इसका जवाब आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिएगा। तो ये हो गया आपका infested with, जो कि एक फ्रेजल वर्ब है, किसी चीज से भरा होना, इसका मीनिंग होता है। सेंटेंसेस के रूप में समझ गए आप। यह मकान भूतों से भरा हुआ है, this house is infested with ghosts. ठीक है, ओके, धन्यवाद।